नमस्कार, मैं डॉक्टर राकेश पाठक। भारतीय जनता पार्टी का दावा है कि वो दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है और इस वक्त उसका जो सदस्यता अभियान चल रहा है, उस अभियान के बाद वो दुनिया की तमाम राजनीतिक पार्टियों का सदस्यता का रिकॉर्ड तोड़ने वाली है। लेकिन इस सदस्यता अभियान को लेकर इस कदर बवाल हो रहे हैं कि ये साफ समझ में आ रहा है कि भारतीय जनता पार्टी का दावा पूरी तरह खोखला है, उसके ढोल की पोल खुलती जा रही है। क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के सदस्यता अभियान में तमाम तरह के जबरिया सदस्यता अभियान चल रहे हैं, पकड़वा सदस्यता अभियान चल रहे हैं, लालच देकर सदस्य बनाया जा रहा है और तो और आधी रात को अस्पतालों में भर्ती मरीजों को धोखा देकर BJP का सदस्य बनाया जा रहा है। आइए आज BJP के सदस्यता अभियान की पूरी पड़ताल करते हैं। आप जानते हैं भारतीय जनता पार्टी ने पिछली 2 सितंबर को यानी 2 सितंबर 2024 को सदस्यता अभियान शुरू किया है। इसे उसने संगठन पर्व का नाम दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा और पार्टी के तमाम बड़े-बड़े नेताओं की मौजूदगी में समारोह पूर्वक इसका आगाज हुआ था। पार्टी का दावा है कि अब तक उसके 8 करोड़ 80 लाख से ज़्यादा सदस्य हैं और अब की बार इस आंकड़े को 10 करोड़ के पार ले जाने का टारगेट निर्धारित किया गया है। पार्टी ने चार तरह से BJP का सदस्य बनने की व्यवस्था की है। पहली व्यवस्था है कि आप पार्टी द्वारा दिए गए नंबर पर मिस्ड कॉल देकर सदस्य बन सकते हैं। दूसरा है नमो ऐप के जरिए। तीसरा क्यूआर कोड है जिसको आप स्कैन करेंगे और BJP के सदस्य बन जाएंगे। और चौथा है पार्टी के किसी भी कार्यालय में जाकर या पार्टी ने जो बूथ बनाए सदस्यता के लिए वहां फॉर्म भरकर आप BJP के सदस्य बन सकते हैं। लगातार पार्टी पूरे देश में सदस्यता का अभियान चला रही है। इस अभियान में लालकृष्ण आडवाणी, मुरली मनोहर जोशी जैसे दिग्गज नेताओं को भी दोबारा फॉर्म भरकर सदस्य बनाया गया है। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, पार्टी के अध्यक्ष जेपी नड्डा, अमित शाह, तमाम राज्यों के मुख्यमंत्री, पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सब अपनी अपनी सदस्यता का नवीनीकरण कर रहे हैं। अब पार्टी ने दावा किया है कि 10 करोड़ के लक्ष्य तक पहुंचने में वो कामयाब होने वाली है। 9 करोड़ सदस्यता का आंकड़ा भारतीय जनता पार्टी पार कर चुकी है। इसके पोस्टर बैनर तक जारी कर दिए गए हैं। खुद प्रधानमंत्री ने, पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कार्यकर्ताओं को, नेताओं को बधाई तक दे दी है।
लेकिन अब आते हैं असल मुद्दे पर। क्या भारतीय जनता पार्टी अपने सदस्यता अभियान में जिस तरह सफल होती दिखाई दे रही है, वो सच्चा सदस्यता अभियान है या लोगों को धोखे से BJP का सदस्य बनाया जा रहा है? मज़ेदार बात यह है कि पूरे देश के कई राज्यों से BJP की सदस्यता अभियान में चल रहे गड़बड़ घोटाले, फर्जीवाड़े की खबरें सामने आती रही हैं। और इस तरह के फर्जी सदस्यता अभियान में जो सबसे ज़्यादा खबरें सामने आई हैं, वे BJP के गढ़ गुजरात और मध्य प्रदेश से आ रही हैं। गुजरात गुजरात और मध्य प्रदेश में दशकों से भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। इसके बावजूद पार्टी किस तरह लोगों को सदस्य बना रही है, इसके कुछ नमूने आपको दिखाते हैं। गुजरात की जो ताज़ा घटना है वो बेहद मज़ेदार है। गुजरात में राजकोट में एक अस्पताल है, उस अस्पताल का नाम है रणछोड़ दास जी बापू चैरिटेबल अस्पताल। यहाँ पर आँखों के ऑपरेशन के लिए, मोतियाबिंद के ऑपरेशन के लिए बहुत सारे लोग अस्पताल में भर्ती थे। दो दिन पहले आधी रात को लगभग 11 बजे के बाद भारतीय जनता पार्टी का एक कार्यकर्ता अपने साथियों के साथ अस्पताल में पहुंचा। सोते हुए मरीजों को BJP के इन कार्यकर्ताओं ने जगाया और उनसे उनके मोबाइल नंबर मांगे। उनके मोबाइल नंबर से कॉल करके BJP के नंबर पर डायल करके मिस्ड कॉल देकर इन मरीजों को जो आधी रात को अपने अपने बिस्तर पर सो रहे थे, उन्हें BJP का सदस्य बना दिया गया। उन्हीं मरीजों में से एक मरीज हैं कमलेश भाई ठुमर। उन्होंने इस पूरे घटनाक्रम का वीडियो बनाकर वायरल कर दिया। कमलेश भाई का दावा यह है कि इस अस्पताल में आंखों के ऑपरेशन के लिए जो मरीज भर्ती थे, उन्हें धोखा देकर आधी रात को नींद में से जगाकर BJP का सदस्य बना दिया गया। कमलेश भाई के मुताबिक 200 से 250 मरीज इस तरह से झांसे में लाकर भारतीय जनता पार्टी के सदस्य बना दिए गए। ये तो थी एक घटना, लेकिन गुजरात में 2 सितंबर से अब तक ऐसी अनेक घटनाएं हो चुकी हैं जो बता रही हैं कि BJP किस तरह से गुजरात में जबरन या धोखा देकर लोगों को अपनी पार्टी का सदस्य बना रही है। एक घटना है भावनगर की। भावनगर के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र यानी पीएचसी पर एक पति पत्नी पहुंचे थे। महिला को प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में इंजेक्शन लगवाना था, लेकिन जब वो पति पत्नी वहां पहुंचे तो अस्पताल के कर्मचारियों ने उनके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी मांगा, यानी उनके मोबाइल नंबर से पहले फ़ोन डायल करवाया, एक कॉल करवाया, उसके बाद जब ओटीपी आ गया तो अस्पताल के कर्मचारियों ने वो ओटीपी मांगा। लेकिन इस पति पत्नी ने जब अपने नंबर्स देखे तो पाया कि उनके नंबर पर भारतीय जनता पार्टी का सदस्य बन जाने का बधाई का संदेश आया था।
इन दोनों लोगों ने, यानी उस पति पत्नी ने आपत्ति की कि वे तो भारतीय जनता पार्टी का सदस्य बनना नहीं चाहते, लेकिन अस्पताल के कर्मचारियों ने धोखा देकर उन्हें BJP का सदस्य बना लिया। इसके अलावा सुरेंद्रनगर जिले में तो और ही कमाल की घटना हुई। वहां तो BJP के कार्यकर्ताओं ने स्कूली बच्चों को स्कूल में पहुंचकर उनके नंबर लेकर BJP का सदस्य बना दिया। ये ज़्यादातर बच्चे नाबालिग हैं और स्कूली बच्चों को BJP का सदस्य बनाने जाने की खबर जब सामने आई तो पार्टी ने इसकी जांच का आदेश दे दिया। जांच में क्या हुआ कोई नहीं जानता। गुजरात के कई जिलों में ऐसे मामले भी सामने आए जहां पर BJP के कार्यकर्ताओं ने 100 सदस्य बनाने पर 500 रुपए देने का लालच भी लोगों को दिया, यानी पैसे देकर भी BJP के सदस्य बनाने का अभियान इस संगठन पर्व में चल रहा है। अब आते हैं दूसरे प्रदेश यानी मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश भी भारतीय जनता पार्टी का गढ़ है। लगभग दो दशक से BJP की सरकार है, लेकिन इसके बावजूद BJP की सदस्यता अभियान में कैसे कैसे गुल खिलाए जा रहे हैं, इसकी बानगी चंद घटनाओं से आप तक पहुंचाते हैं। सबसे मज़ेदार वाकया तो मध्य प्रदेश का ये है कि मध्य प्रदेश के वरिष्ठ भाजपा नेता, जो कि इस वक्त विधायक भी हैं, कई बार मंत्री रहे हैं, अजय बिश्नोई। अजय बिश्नोई के पास एक नंबर से टेलीफोन पहुंचता है। उन्होंने जब कॉल उठाया तो कॉल करने वाले ने उनसे कहा कि क्या आप अपने अकाउंट से यानी अपने नंबर से BJP के ज़्यादा से ज़्यादा सदस्य बनाना चाहेंगे। वो नंबर एक एजेंसी का था, यानी भारतीय जनता पार्टी का सदस्य बनाने के लिए एजेंसियों को ठेका दिया गया है जो पैसे लेकर किसी भी नेता के अकाउंट से ज़्यादा से ज़्यादा सदस्य बनाने का काम कर रही हैं। अजय बिश्नोई BJP के नेता, BJP के सांसद, विधायक, पूर्व मंत्री, उन्होंने इस घटना का ट्वीट किया। उन्होंने बाकायदा वो नंबर साझा करते हुए लिखा कि इस नंबर से मुझे कॉल करके कहा गया कि क्या आप अपने अकाउंट से सदस्य बनाने का ठेका देना चाहेंगे। अजय बिश्नोई का कहना यह है कि इस घटना से लगता है कि पार्टी के लोग ठेका देकर एजेंसियों से भी सदस्य बनवा रहे हैं। अजय बिश्नोई की इस ट्वीट के बाद पार्टी में खलबली मच गई। पार्टी ने इसका खंडन किया कि किसी एजेंसी को इस तरह का ठेका नहीं दिया गया। लेकिन मध्य प्रदेश में एक और गजब का कारनामा हुआ। लखन घनघोरिया कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं, मंत्री रहे हैं, विधायक रहे हैं।
उनको BJP का सदस्य बना दिया गया। उनके टेलीफोन पर, उनके मोबाइल पर BJP की सदस्यता का बधाई संदेश आया। उन्हें यह मैसेज किया गया कि आपने BJP का सदस्य बनने के लिए प्रक्रिया पूरी की थी और बधाई हो, आप BJP के सदस्य बन गए हैं। लखन घनघोरिया ने बाकायदा वीडियो जारी करके बताया, वो मोबाइल नंबर दिखाया, जो मैसेज आया था वो लोगों को दिखाया कि इस तरह से फर्जी तरीके से BJP का सदस्य बनाया जा रहा है। वे तो कांग्रेस के नेता हैं, इसके बावजूद भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें BJP का सदस्य बना दिया। आइए सुनिए लखन घनघोरिया ने इसके बारे में क्या जानकारी दी।
भारतीय जनता पार्टी की फर्जी सदस्यता अभियान का एक ये प्रत्यक्ष उदाहरण है। इससे बड़ा उदाहरण और क्या मिलेगा? हम माननीय बिश्नोई जी जो कह रहे हैं और नेता प्रतिपक्ष माननीय उमंग सिंघार जी ने जो कहा है, ये देखिए, मुझे मेरे मोबाइल पे ये मैसेज आया है। अब किस प्रकार से आम जनता के साथ या कांग्रेस के कांग्रेस के कार्यकर्ता, कांग्रेस के नेताओं के को सदस्य बना के भारतीय जनता पार्टी क्या प्रदर्शित करना चाहती है? एक तरीके से पूरा फर्जी पूरा फर्जी सदस्यता अभियान है। वीडी शर्मा जी घमंड में कितना भी इतरा लें, इस हकीकत की जमीन पे आके देखेंगे तो जीरो है।
मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी का एक पकड़वा अभियान भी चल रहा है, यानी किसी को भी जबरन पकड़कर पार्टी का सदस्य बना देना। ऐसा ही एक वाकया हुआ है छतरपुर जिले के बमीठा थाना क्षेत्र में। मानवेंद्र सिंह यादव नाम का एक युवक जो कि एनएचएआई की गाड़ी का ड्राइवर था, वो एनएचएआई के अधिकारियों के साथ बमीठा थाना क्षेत्र में किसी टोल प्लाजा पर आया हुआ था। उसके अधिकारी अपने काम में व्यस्त थे। मानवेंद्र सिंह पास में एक जनरल स्टोर पर किसी काम से गया। वहां भारतीय जनता पार्टी के चार कार्यकर्ताओं ने उसे घेर लिया, उसका मोबाइल मांगा, उससे कहा कि तुमको BJP का सदस्य बनना है। मानवेंद्र ने कहा कि वो उत्तर प्रदेश का रहने वाला है, उसे BJP का सदस्य वैसे भी नहीं बनना। लेकिन इन लोगों ने, BJP के कार्यकर्ताओं ने उसका मोबाइल जबरन छीन लिया, उसे जबरन सदस्य बना दिया, उसके साथ मारपीट की। बाद में मानवेंद्र ने बमीठा थाने में इसकी रिपोर्ट लिखाई, बाकायदा मुकदमा दर्ज हुआ इस मामले का। यानी मध्य प्रदेश में लोगों को मारपीट करके भी पार्टी का सदस्य बनाया जा रहा है। एक और घटना जान लीजिए, मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल। भोपाल में तो और भी कमाल हो गया। भोपाल में नगर निगम की महापौर मालती राय ने नगर निगम के कर्मचारियों को ही BJP का सदस्य बना डाला। पार्टी के सदस्यता अभियान में वार्ड क्रमांक 33 के वार्ड प्रभारी रघुवीर तिवारी और और इसी वार्ड की एक कर्मचारी फौजिया खान को पार्टी की सदस्यता दिला दी गई। महापौर मालती राय ने बाकायदा सदस्यता का प्रमाण पत्र नगर निगम के इन कर्मचारियों को थमा दिया। इसको लेकर भी मध्य प्रदेश में बवाल मचा कि नगर निगम के कर्मचारी किसी राजनीतिक दल के सदस्य कैसे बनाए जा सकते हैं। उज्जैन में आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं, आंगनवाड़ी सहायिका को, सहायिकाओं को पार्टी का सदस्य बनाने के काम में लगाया गया है। वहाँ नगर निगम के आउटसोर्स कर्मचारी पार्टी का सदस्य बनाने के काम में लगे हुए हैं, यानी जिनका काम सरकारी है, जो नगर निगम का काम करने के लिए तैनात हैं, जो तनख्वाह पा रहे हैं, वे भारतीय जनता पार्टी का सदस्यता अभियान चला रहे हैं। इसके अलावा राजस्थान, उत्तर प्रदेश, ऐसा कोई राज्य नहीं है जहां भारतीय जनता पार्टी के सदस्यता अभियान को लेकर कोई ना कोई विवाद न चल रहा हो। जबरन सदस्य बनाने से लेकर पैसे देकर सदस्य बनाने तक की खबरें सामने आती रही हैं। लेकिन सबसे मज़ेदार वाकया जो हमने आपको शुरू में बताया, गुजरात में हुआ है। अस्पताल में आंखों का इलाज कराने के लिए भर्ती 250 लोगों को आधी रात को जगाकर धोखे से BJP का सदस्य बना दिया गया है। सबसे दिलचस्प बात यह है कि इस तरह से चल रहे अभियान के बाद पार्टी का दावा है कि वो जल्द ही 10 करोड़ का आंकड़ा भी हासिल कर लेगी। इसको लेकर प्रधानमंत्री से लेकर राष्ट्रीय अध्यक्ष तक एक दूसरे को बधाई दे रहे हैं। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री, मध्य प्रदेश के पार्टी अध्यक्ष, संगठन महामंत्री सब एक दूसरे को इसकी बधाइयाँ सोशल मीडिया पर देने में लगे हुए हैं। जबकि सच्चाई ये है कि अब तक बने हुए 8 करोड़ सदस्यों में कितने सदस्य असली होंगे, कितने फर्जी होंगे, कितने जबरन बनाए गए, कितने धोखा देकर बनाए गए, कितनों को पैसे देकर भारतीय जनता पार्टी का सदस्य बनाया गया। और इस तरह पार्टी ये दावा कर रही है कि वो दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है। अगर ऐसे ही सदस्यता अभियान चलता रहा तो पार्टी आने वाले कल में ये दावा भी कर सकती है कि वो ब्रह्मांड की सबसे बड़ी पार्टी है। और अगर ये अभियान इसी तरह चलता रहा, इसी तरह जबरन या धोखे से पार्टी के सदस्य बनाए जाते रहे, तो हो सकता है देश की कुल आबादी से ज़्यादा लोग BJP के सदस्य बन जाएं। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद।